सर आप क्या कहना जाएंगे मैं वहीं बाजू के प्लॉट में रहता हूं यह प्लॉट सुन्द्रा भाई के नाम से था यह जो चालू है वह बिल्डर ने कैसा महेश्वरी और बाजू में 664 प्लॉट था और एक गवर्मेंट प्लॉट था यह तीनों को एक साथ लिया है और वह सुन्द्रा भाई जो थी ना सर वो हाँ यह सुन्द्रा भाई का डेथ सर्टिफिकेट है यह 23.6.1987 को एकस्पायर हो गई अच्छा 87 में हाँ 87 में यह देथ है देखे देथ 23 जून 1987 को जो है यह सुन्द्रा भाई इनका नाम है और यह देथ साडिफिकेट जो है यह है यह है तो सर यह होने के बाद मयाने 87 में एकस्पायर हो चुकी है फिर भी इस यह एक गोशना पत्र है यह भी कैमरे में अनिल भोईर ने दिया हुआ अनिल भोईर आफिसर है अफिसर नहीं है यह एक थर्ड परसन है इसमें साफ लिखा हुआ है कि जिसने भी पावर आफ इटर नी दिया है और लिया है कोई मयत नहीं है सब जिन्दा है जबकि वह सुन्द्रा भाई 87 में आफ हो चुकी थी कहें कहें बहुत बड़ा है आप जैसे देख रहे हैं देश साटिफिकेट गौवर्मेंट द्वारा जो बनी हुई है उसमें जो डेट आप देख रहे हैं वह अलग है और यह जो कमेंडमेंट किया जा रहा है कि जितने लोगं साथ में एग्रिमेंट हुआ है जिनकी प्रॉ यह यह सामने आपको एक बार देखने के लिए मिल रहा है इस हिसाब के जो है लोगों के जो मिल तरह से बहुत बड़ा इसकैम लोग करते है मार्केट में और इनके खिलाब जो है कोई प्रसासन द्वारा जो है कड़ा कदम नहीं उठाया जाता है ऐसे पीडि जो है लोग दोड़ रहे हैं लेकिन इनको निया नहीं मिल पारा है और निया के लिए अगर कोट में जाते हैं तो उनका लंबा प्रोसेस होता है और आज हम जो है बिलडर करके लोगों की जो सिकायतें है उन चीजह को लेकर Ja ear महैं पुए है जो है आज हमें सिकायत मिली है लोगों की परिसान है डील्डर से उनका क्या चेहना है उसके बारे थाग जाएंगे और इस समय जो है यह मैं बता दूं महसरी अपार्टमेंट जो है यह मुलूंड कोट के बगल में है मेरे पीछे आप देख रहे हैं यह जो पतरे लगे हुए महसरी अपार्टमेंट का ही काम हो रहा है यह बैक साइट का है फ्रेंट आपको मुलूंड इस्ट था हमारा ownership building ती जी प्लस त्री ऐसा और बिल्डर जो है उसने वहां पहले आठ साल पहले नो साल पहले फ्लैट लिया एक और बाद में building को C1 category BMC ने करार दे दिया और बाद में सोसाइटी वाले जो है वो बिल्डर कोई इस बिल्डर कोई प्रिफरेंस देखकर इसी को रिडर्मेंट के लिए दे दिया काम अच्छा यह बिल्डर का नाम पहले भी वेसी भी बहुत खराब है दो तिन बिल्डिंग ने बनाय और मैं नहीं निकलूंगा और बाद में BMC वाले पुलीस वाले आ गए सब जबदस्ती मेरी फैमिली को निकाला जो 13 जुलाए 2015 को बारिश के दिन था उसी में निकाला और उसके बाद बिल्डर ना रेंट दिया ना एग्रिमेंट बनाया यह बिल्डर का क्या नाम है आनन दरग 25-30 बिल्डिंग मैंने सुना है इदर मुलूंड में भांडूप में लिया हुआ है और सबको ऐसी कर रहा है तो आज मैं 8 साल हो गए 8 साल से मैं मेरी फैमिली परिशान है ना रेंट मिल रहा है मैं कैसे कैसे गुजरा कर रहा हूँ एग्रिमेंट नहीं बनाया अभी तक अच कि हाई को ओडर है कि वो बेच नहीं सकते वो गैर कानूनी हो जाएगा फिर भी यह बेधड़क बिंदास कर रहा है अचा मैं सब पॉलिटिशन से भी सब बात किया किसी ने मेरी मदद नहीं कि यहाई MP हो MLA हो इधर के हो किसी ने मदद नहीं की यहाला कि हमने उनको वोट द सब्सक्राइब करेंगे चीटिंग हो जाता है आपको भाड़े नहीं मिल रहा है और एग्रिमेंट भी नहीं बनाया अभी तक क्या प्रूफ है आपके पास करेंगे भाड़े का जो है यह डेवलपन एग्रिमेंट जो है वो रेजिस्टर्ट कि है 2016 में इसमें अल्यड़ी ल डिपोजीट भी ढई पकी ब्रोंकरी चार्जेग से बगर रहे और इसमें लिखाए कि जब से यहें अग्रिमेंट बनाma है। और आप आज आठ साल हो गये हैं और इसके बाद जो अग्रिमेंट बनना ची है हमारा जो रिजिटर अग्रिमेंट बना कि यह है अब है जिसमें द्यूज़ा अग्रिमेंट बनाने के लिए उन्हों order किया हुआ है बट फिर भी वो 2016 में जब वो cm थे तब मैं उनसे मिला था और उनका ये order है और इस order में स्कीदी सीधा लिखा हुआ राकेश मोदी बिल्डर वा महान अगर माली का अधिकार एक नुन फस्वन हो बता देए जो है उस समय पीम को भी मिले फड़नवेश जी को वहां से जो है हाँ सीम को और जो है यह आपको सारी डिटेल्स बता रहे हैं इनके नाम से जो दिया गया थ तो इसका मैंने BMC में कम्टेंट किया वापिस मंत्राले में जा रहा हूँ मैं कोशिश चालू है मेरी ऐसा लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं है मैं आपको बता दूँ यह बहुत बड़ी समस्या है आज के समय मार्केट में बिल्डर द्वारा लोगों को भाड़ा ना देना यह बहुत ही बड़ा जो है मुद्दा है इस मुद्दे के उपर मैं कहूंगा मेरे चैनल के माध्यम से कि यह मुझे अकसर सुनने के लिए मिलत होगा आज फिर आपको जो है महस्वरी अपाटमेंट के बारे में इनको बता रहे हैं इनको भाड़ा नहीं मिल रहा है तो बिल्डर को भी मैं कहना चाहूंगा कि आप अगर कमिट्मेंट करते हो भाड़ा देने का तो भाड़ा दीजे क्योंकि वह परिवार कहां जाएगा भाड़ा नहीं मिलेगा क्योंकि ऐसे लोग हैं अपने परिवार को देखेंगे कि रेंट भरेंगे और रेंट आज के समय में कितना रूम चेंज करेंगे हर साल बढ़ते जा रहा है आदमी आज उतनी सैलरी नहीं पा रहा है जितना लोगों को रहने के लिए रेंट लग रह क्योंकि हजारों की भविष से खराब करके एक का भविष से आपका भविष से बनाना यह गलत बात है आप हजारों के भविष के साथ खिलवार मत करिए और मैं प्रसासन को भी कहूंगा ऐसे बिल्डरों के खिलाप आप सक्त हो ये क्योंकि इनको डर नहीं रह चुका है इन स्टावर का उपियोग कर या क्योंकि इनके साथ में जो है चीटींग हो रही है मार्केट में और यह सारे के आपिसरों को भी मैं कहना चाहूंगा कि वहां पर भी जो है बहुत सारी गलत तरीके या किस तरीके उसे जो है building को एसारे में convert कर दिया जा रहा है सारी चीजे लेकिन उसमें इन लोगों का ही loss हो रहा है बाकी लोगों का loss हो रहा है और फाइदा किस पर और मुझे नहीं पता है और भी हम पुछेंगे सर और क्या दिक्कते आ रही है और जब इन्होंने जब proposal डाला था इन्होंने य जैसे कि मैंने बताया कि बिल्डर जो है private building भी लिया हुआ है और जोपड़ी जो है बगल में अगर चौल है उसको भी उसमें involved करके जो है जैसे officers जो है सही decision ले गलट decision ना ले और सर आप क्या करेंगे इन्होंने हमको बताया था कि दो building बनेगी एक sale building बनेगी और एक SRA building बनेगी तो SRA वाले जो है स्लम वाले SRA में रहेंगे आप लोग sale building में रहेंगे ऐसा तो हमको लगा ठीक है इतने बड़ी plot है ऐसा दो building बन जाएगे यही चीज़े मैं बताया यही चीज़े मैं पहले बता दिया हूं कि कहीं कहीं लोगों को बीडियो बना रहा हूं मेरे भी खिलाब में बहुत सारे लोग मेरे भी बिरोध में करेंगे बिल्डर लॉबी जो है बहुत बड़ी लॉबी है यह कुछ भी कर सकते हैं लोगों के साथ मेरे साथ में भी कुछ भी कर सकते हैं लेकिन नहीं हम इनके डर की वज़े से हम क्या पुलाएंगे अपनी तकलीफ बताएंगे क्योंकि मेरा चैनल ही पॉब्लिक की सिकायत और समाचार है इस चीज को आप समझे हैं मैं हर पॉब्लिक की समस्या को दिखाऊंगा मेरे चैनल में सर आपके में मालूम पड़ा कि ऐसा रहे में करने से उनको बहुत ज्यादा फाइद कि यह जो बिल्डर है उसको पुराने लोग चाहिए नहीं रहते की पुराने लोग रहते थो सेल का मर्केट डाउन हो जाता है कि लोग सोचते हैं पुराने लोग भी है तो उनको कमपेसे में यह पैसे या डिले करके वह बेस देता है ऐसा चाहता नहीं ऑज तक वह अभी त लेगा इस बिल्डर को तो फिर उनका भगवानी माले के क्योंकि मेरे साथ मेरे साथ तो मैं पहले भी सुन चुका था लेकिन अभी एक्सपिरिंस किया इन आठ सालों में मेरी जिन्दगी हमारी फैमिली की लाइफ तबा हो गई है आज मेरी बेटी वो बोलती कि मेरी 2-3 साल मे मैं तो अपने घर में रही नहीं जिन्दगी में मैं अभी क्या कर सकते हैं हमको ऐसा बिल्डर मिल गया तो आप पीडित हैं मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूंगा ऐसे बहुत सारे अभी भी मुलूंड में और बहुत सारे जगों पर सलम एरियां पड़ी हैं जिस जितना हो सके जब उसके उनका पास्ट एक्सपिरेंस देखे जो लोग उन्होंने पनाया है उनको भाड़ा टाइम पर मिला की नहीं उनका एक्रिमेंट बराबर बने जितना बोला था उतना ही एरिया दिया है की नहीं ऐसा क्यों पेपर बनने के बावजूद भी तो आपको भाड़ा नहीं मिल रहा है तो इसके ओपर क्या कोट का डर नहीं है प्रसासन का डर नहीं है किसी चीज का डर नहीं है तो अब आदमी क्या करें वह पब्लिक क्या करें कि सलम के लोग अब क्या करें बिल्डर के लिए कि उनके भाड़े जो है उनको टाइम से मिले ने तो एक किसी की बिल्डर को जैसे मेट्रो वाले अनंदर गर उसको तो कभी मत दें मैं तो हाथ जोड़के बोलूंगा सर आप वकील है और वकील होने के नाते मैं आपसे थोड़ा सा जाना चाहूंगा इनको भाड़े नहीं मिल रहे थे तो सर आप आपकी यही समस्या थी तो आप क्या कहना चाहेंगे मैं तो कहना चाहतो यह कि इनसे आप लोग जिसे बाइस सब ने बोले कि इनसे आप और इनसे जो भी इनका पहले आप बाइगरोंड देखो पहले बिल्डर कैसा क्या है अगर बुरून में आप लोग को देना किसी को इस बारे में जो मोदी जी की समस्या है अभी तो उस बारे में मैं कहना चाहता हूं कि मैं प्रशाशन को भी बताना चाहता हूं और अपने मानने मंत्री जी को एसारे ऑथरिटी को ये बताना चाहता हूं कि आप अब जो भी किसी को भी बिल्डर को भी प्रोजेक्ट दोगे आप तो कम से कम मुझे ऐसा लगता है कि तीन से पास साल का भड़ा एडवांस में उनका जमा किया जाए जो भी टेनेंट रहेंगे ये मेरा एक सुजाओ है प लेकिन उसके बावजूद भी अगर नहीं देते हैं भाड़ा तो क्या करें वो लोग फिर से अपनी जगह पर आ सकते हैं दुबारा आ तो सकते हैं वैसे कुछ बात नहीं पहले अगरेंट तो इसी चीजों के लिए कि आप प्रतबंधित हो जाते हैं उनकी प्रॉपल्टी पर नहीं जा पाते हैं इस बारे में थोड़ा और डीटेल में बताना चाहूंगा कि अगर आपका ऐसा प्रशन है तो इस बारे में मै प्राओंगा कि प्रॉपर आपर ही स्वायर ये बनायों सवाल पूचा आपने तो में यही मेरा दो प्लिन्ट जो है मतलब विफोर कंप्रीटिंग और फर्स सेकेंड फ्लोर रेजिटर एग्रेमेंट उन लोगों टेनेंट्स के साथ होना चाहिए तो इसमें आजाएंगी टेनेंट्स लोगों को और जो भी यहां से गुज्रे हुए तो उनको एक यह सुजाओ जाएगा कि वह यह अच्छा अपने लिए नहीं लेकिन सब के लिए कहना चाहता हूँ यह पुरे हमाराष्ण पूरा इंडिया के लिए मैं बताना चाहता हूं सरी पात्र और अपात्र का खेल बहुत तेजी से चलता है और इसके ओपर क्या क्या कि यह क्या इनके भी प्र्रजक्ट में इसके कुछ ये प्राइबिट में इसी सब चीजे नहीं हो दिये उल्म आंफ इसारे में राता है पाथरा पात्रे में आता है यह सर्फ, स्लम अथोरिटी में आता है सर आप क्या कहना जाएंगे मैं वहीं बाजू के प्लॉट में ही रहता हूँ यह प्लॉट सुन्द्रा भाई के नाम से था यह जो चालू है 664, वो बिल्डर ने कैसा महेश्वरी और बाजू में 664 प्लॉट था और एक गवर्मेंट प्लॉट था यह तीनों को एक साथ लिया है और वो सुन्द्रा भाई जो थी ना सर वो हाँ यह सुन्द्रा भाई का डेथ सर्टिफिकेट है यह 23.6.1987 को एकस्पायर हो गई अच्छा 87 में हाँ 87 में यह देथ है देखे देथ 23.6.1987 को जो है यह सुन्द्रा भाई इनका नाम है और यह देथ सर्टिफिकेट जो है यह है तो सर यह होने के बाव यह ने वो 87 में एकस्पायर हो चुकी है फिर भी इस यह एक गोशना पत्र है अनिल भोईर ने दिया हुआ है अनिल भोईर ने दिया हुआ है औफिसर नहीं है यह एक ठाप परसन है इसमें साफ लिखा हुआ है कि जिसने भी पावर आफ डिया है दिया है कोई मयत नहीं है सब जिंदा यह जब कि सुन्द्रा भाई 87 में आफ हो चुकी थी पाई जिंदा है यह agreement पेपर के हिसाब से लेकिन इनकी death certificate के हिसाब से जो है वो मर्चुकी है तो इसमें 2 गलत कौन है गलत कौन है government की death certificate गलत है यह यह बहुत बड़ी बिस्चा है बहुत बड़ा fraud है यह यह सामने आपको एक बार देखने के लिए मिल रहा है इस हिसाब से जो लोग दोड रहे हैं लेकिन इनको नयाय नहीं मिल पा रहा है और नयाय के लिए अगर कोट में जाते हैं तो उनका लंबा प्रोसेस होता है कितने सारे पेंडिंग केज पड़े हुए हैं उनकी जैसे इन्होंने बताया भी मोदी जी ने बताया भी कि इनकी बच्छी जो छोटी आपधकी थी तो वह साधि करने लायक हो जाती है वह बोलती है कि मैं नहीं च्रा पाँंगी तो ऐसी बहुत सारे लोग परसान नहीं के भावनाँ आज ना खेला जाए उनके उमीदों के साथ ना खेल चाहंगा मेरे में चैनल के माधम सते अबी आप बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट चालू है जिसके अंदर फ्रॉड है जाच करने की भी सह है जाच करके ही बिल्डरों के हाथ में प्रोजेक्ट दिया जाए उनको कार करने की अनुमत ही दी जाए ताकि लोगों के साथ धोखा ना हो सके और सर कुछ आपके दो पॉइंट और बत दिखाया है और उस 40 जोपडों के आधार पर उसने ऐसारे बनाया अभी बिल्डर से जो बिल्डर के अपोज में था या तो बिल्डर ने उसको हट के बाहर रख दिया है या अपात्र करा दिया है मेरे पीता जी का फोटो पास था सर्वेपावतिती इलेक्शन कार्ट था ब होने के बाव मुझे और मेरे पिता जी को आज तक एक रूपया भाड़ा नहीं दिया है उसने तो यह अगर भाड़ा नहीं दिया तो यह भाड़ा लिया कैसे जाएगा इसके बारे में किसी ना आपको गाइड किया है तो वह भी कुछ नहीं कर रहे है आज आओ कल आओ केने तो इनके आगे कभी 11 मेने का भाड़ा इनको दिया जाए अगर नहीं देते हैं तो इसारे को क्या करना चाहिए इसारे को एक्षन लेना चाहिए बिल्डर पे उसको स्टॉप और का नूटिस निकालना चाहिए उसका सेलेबल बंद करना चाहिए तो यह सारे का ओपिसर मैं कह रहा हूँ PGA News जो है आपको News दिखाता है आप इस चीजों को देखिए मेरे News के चैनल पे आप देखिए लोगो समझा हो को समझे आप एक्सन लिजिए क्योंकि यह जो है अगर कोट का आदियस है सारी चीजे हैं अगर आपको दिया गया है तो आप क्यों एक्सन नहीं ल का आदेश आया हुआ है लेकिन आज तो कोई बिल्डिंग नहीं तोड़ी गई ऐसे बहुत सारे सारे ओपिसर्ज को पर आरोप लगते आ रहे हैं और लगते आएंगे अगर वो अपनी आदतों को नहीं सुधारेंगे तो लोग समाज में आपकी एक छवी आप पढ़े लिखे अधिकारी बनके आते हो आप सिच्छित होते हो आने के बाद आपको क्या ऐसा चीज आ जाती है कि आपकी जो सारी बुद्धी बरश्ट हो जाती है आपकी आप जिस कुर्सी बैठे हो कुर्सी की आप गरीमा को बनाये रखिए और ऐसे लोगों को नयाए आप लोग दिलाने का काम करिए बिल्डरों को तो उनका भवी से बन चुका वो कितने के भवी से खराब करके अपने भवी से बना रहे हैं मार्केट में लेकिन आप लोग कुछ लोगों का भवी से जो बचा सकते हैं आपके हाथ में जो पावर है आप बचाने का प्रयास करिए और सबी लोगों से ben यही कहना का प्रयास करिए लेकिन कहिं कहीं आप लोगी कुमक्रंड की नीद जो है सो रहे हैं और ध्हितराष्ट की तरह पट्टी बांध अंधे हैं तो धित्राष्ट मत बनिए आख रते हुए भी धित्राष्ट मत बनिए आप और सर लाश्ट में आप क्या कहना चाहेंगे वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी लेकिन हम अगर मैं जाता हूं तो वो तो मेरे को माना ही करते हैं बोलते कि आप तो प्राइवेट बिल्डिंग में हम सरे वालों को ही रेंट दिलाने का काम मेरे असमया तर्फ लोर से ग्राउंड फ्लोर तक एक लेटर आने के लिए आठ दिन लगते और वहां पर जाओ तो ऐसारे का ओफिस आज नहीं है कल आओ पाच मिनटर को दस मिनटर को आईसा करकर के लोग सुबह दो बज़े से लेके दूपर के ग्यारा बज़े से लेके शाम के साथ बज़े तक रुखाते और फिर चल जाते लाश्ट मां बिल्डर से क्या कहना चाहेंगे गराबर तरीक इसे बनाई है क्योंकि आप तो बना के निकल जाओगे बाद में अगर कुछ आपने इलीगल किया तो जो रहने वाले है उनका प्रब्लम होझेगा जिस तरह कैंपा को लाज जैसा हो तोड़ गया ऐसा नौइड लिंग भी मुझे लगता है कि इतने गड़बर हुआ है जिस तरह विदान सभा में भी जो है इनकी बात आवर साब ने ये निकाला ये वीडियो मेरे वीडियो में मैंने डाला हुआ है मेरे चैनल में यूटूब में ऐसा तो उन तब भी कुछ हुआ नहीं ऐसा और जैसा कि पॉलिटिशन और इसारे को भी मैनेज कर दिया सीमी और एक साल होगा है सीओ मिलने को तयार में इस तरीके से एस तौछ घंड लोगें खिलाफ और अगर बना आए तो सही तरीक से नहीं आते तो किसी और को दे दीजिए दूभी दूसरा बिल्डर सही तरीके से बना देगा इस तरीके सब यही बहुता है मुझे लेकिन मैं देखता हूँ ऐसे समाज में कुछ ही लोग आते हैं बिल्डर के खिलाफ जो है अपनी सिकायतों को बोल पाते हैं तो यह आप ही लोग कुछ लोगों में कियों ऐसे चीजे मैं देख पाता हूँ इसा क्या है कि आप ही कुछ लोग आते सामें जैसे जो बिल्डर से कोई पैसा नहीं लेते हैं बे धड़क बिल्डर से लड़ते हैं इसी के साथ मैं जय पांडे छोटा सा प्रयास दिखाती हुए पिजय नूच पे जय है